कभी नोटबंदी, कभी जी एस टी, कभी लॉकडाउन, हर कुछ दिनों में एक नया मास्टर स्ट्रोक आता है। लेकिन ओरिजिनल वाला था gujarat model विकास का वो टू ए बी फॉर्मूला, जिसे देखकर अमेरिका का भी मोए मोए हो जाता था। लेकिन आजकल gujarat model के चर्चे कम है, क्योंकि अब तो उसकी भी सच्चाई सरकार नहीं छुपाती है। आर बी आई का ऑफिशियल डाटा अब ये देखता है कि एम पी और gujarat में एग्रीकल्चर वर्कर्स को देश भर में सबसे कम वेतन मिलता है। अगर india का डेली नेशनल वेज का एवरेज है तीन सौ पैंतालीस रुपए, तो एम पी में एग्री वर्कर को मिलता है दो सौ उनतीस रुपए और gujarat model स्टेट में दो सौ चालीस रुपए। अगर हम पूरा मैथ्स करें तो gujarat में पच्चीस दिन खेतों में खटने के बाद मजदूर महज छह हजार रुपए कमाएगा। वो ही नहीं, not so modern state Kerala में बीस हजार रुपए कमाएगा पच्चीस दिनों में, क्योंकि गॉड जोन देश में भारत की हाईएस्ट एग्रीकल्चर वेज है सात सौ साठ रुपए। एक दिन का स्ट्रोक आता है मार्केट में, लेकिन ओरिजिनल वाला था gujarat model विकास का वो टू ए बी फॉर्मूला। और आपको ये भी बता दें कि भारत दुनिया का फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है और अगर लोगों ने सही नेता को चुना तो हमें दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनाने से कोई नहीं रोक सकता।